समय प्रबंधन के कुछ उदाहरण है कुछ ऐसे दी हैं जो उदाहरण नहीं है तो समय प्रबंधन समय जैसे मैंने का किसी के लिए नहीं रुका आश तक आज जो आपके पास समय है जिन्दगी जो है सतर से असी साल की है किस तरीके से हम और आधा जो समय है वो सोने में निकल जाता है तकरीबन आज घंटे और दिन में अगर एक घंटे सोते हैं आप तो नौ घंटे आप सोने में निकाल देते हैं तो आधी से थोड़ी कम जिंदगी आप सोने में निकाल देते हैं तो जुरूरी यह होता है कि यह समय को दारन दे रहा हूँ, यह जो समीरा आद देख रहे हैं, यह बड़ी पंक्चुल है, यानि काफी डिसिप्लेंट है स्कूल में, यह हर दिन एक शेडूल है इनका, यानि स्कूल का अपना उसको फालो करती है, यह पहले ही प्लान कर लेती है, मुझे क्या पढ़ना है, और मेरा खेलने का समय क्या है, यानि कि मेरे पास इतना समय है तो मेरा, यह समय पढ़ने का है, यह समय खेलने का है, यह समय सोने का, इस तरीके से इनका सब चीजे, मतलब टाइम के हिसाब से, समय के हिसाब से इनों प्रबंधन किया हुआ है, अब निशा का प्रबंधन देखे, एक तो ये लेट आती है काम पे और या कहीं स्कूल में लेट आती है जो इनको assignments मिलते है जो भी इनको homework मिलता है या फिर office में काम करती है तो project मिलता है ये समय पे नहीं कर पाती है डेडलाइन कभी बीट नहीं कर पाती है इसके अलावा ये कोई activity होती है कोई कहता चलो यार जिन्दगी बनाना अपनी life बनाना क्योंकि जब आपके पास पैसे आएंगे जिसे हम time management कहते है ये अगर आप सही से करते है तो आपको ये बहुत सारी चीज़ों में फाइदा करता है इसमें जो पहली चीज आती है वो आपकी आती है कि अपने कामों को आप समय पे ही कर पाएंगे यानि कि किसी की अगर आप समय पे काम नहीं करते है तो या तो आपको किसी की बात सुननी पड़ेगी या आपको loss हो जाएगा किसी की डाट सुननी पड़ेगी या कोई नुकसान हो जाएगा इसके लिए एक टाइम टेबल अगर आप टाइम टेबल बनाते हैं यानि क dislodule बनाते हैं कि मुझे इस समय यह करना है इस समय यह करना है चाहे हर दिन आप नहीं फालो कर पाए लेकिन मौடे तोरपे इसको फालो करें इससे एक फायदा यह होगा कि आपको पता लग जाएगा कि देखो मैंने जो एक exercise की है, इसे पंदरा सवाल थे, आज जो exercise है, इसमें करीबन 20 सवाल है, तो 15 सवाल को मुझे लगा था आदा गंटा, तो इसको तगरीमन 45 मिने लगना चाहिए, ऐसा आपके पास idea हो जाएगा, होम वर्क हो, कोई assignment हो, कोई job हो, कोई काम हो, आप समय पे कर पाएंगे, कभी भी आप लेट नहीं होंगे, और समय की value आपको पतल लग जाएगे, और समय को आप खराब नहीं करेंगे, वेस्ट नहीं करेंगे, क्योंकि समय की वर्बादी, ये जिन्दगी का सबसे बड़ा नुकसान है, लोग समझते हैं लोग समझते हैं, समान चोरी हो गया, ये जो भी समझते हैं, समय की चोरी सबसे बड़ी चोरी है, बेसिकिटिए